सुटेबल बिजनेस फॉर कैप्रिकॉर्ण मित्रो नमस्कार मैं मैं इंत्रिपाथी नचत रहस चैनल पर आप सभी दर्सकों का हार्दिक स्वाकत करता हूँ आज के वीडियो में आज जानकारी देने का प्रयास करेंगे यदि आपकी मकर रासी है या मकर लगन है तो कौन सा व्यापार आपके लिए सबसे उप्विक्त होगा कौन सा व्यापार करके आप बुलंदी को हासिल कर सकते हैं इस लिए मैंने लिखा है कि आप करोड़ा व्यापार पती तक बन सकते हो यदि आपने सही व्यापार किया तो यदि आपकी मकर रासी है तो आपके सब्तमेस बन जाते हैं चंद्रडेव ऐसे में चंद्रदेव से संबंधित यदि आप व्यापार करोगे तो निश्शित ही आप सफल हो जाओगे और मन मुताबिक रिजर्ट आपको बिजनेस में देखने को मिलेगा और उधर दसम के स्वामी शुक्र दिव हो जाते हैं पहले आप ये कुंडली में देख लीजिए कि कुंडली में शुक्र बलवान है या आपके चंद्र दिव बलवान है चंद्र यदि छठे भाव में या बार्वे भाव में नहीं बैठे हैं तो आपको चंद्र से संबंधित व्यापार करने चाहिए यदि शुक्र बलवान है शुक्र छठे या बार्वे में नहीं बैठे हैं केंडर त्रिकोण में बैठे हैं तो ऐसे में आपको शुक्र से संबं दूद दही का विजनेस कर सकते हो, इसके इलावा पानी का विजनेस आप कर सकते हो, जैसे बिसलरी की बोटर हो गई, चांदी का वियापार कर सकते हो, चावल का वियापार कर सकते हो, इसके इलावा गही, पनीर, दूद दही का विजनेस आप कर सकते हो, का Carbon कर सकते हो और साथ ही साथ दार्मिक कार्णियों में आप इंटरेस्ट रिखाओं के तो अच्छा सफन हो जाओगे पूजा, पाठ, कर्मकाण गए आप करा सकते हो, यदि आपकी कुंडली में चंदर मजबूत हैं, तो किन्त यदि चंदर कमजोर हैं, शुक्र मजबूत हैं, तो आप क्या करोगे? तो आप संगीत की लाइन चुन सकते हो, मीडिया की लाइन चुन सकते हो, फैशन ज्वेलरी का बिजनेस कर सकते हो, ब्यूटी पार्लर का आप काम कर सकते हो, कॉस्मेटिक की दुकान आप कर सकते हो, साथ ही साथ यहां भी कपड़ों का व्यापार आपको रेकमेंड किया जाता और साथ ही साथ डिजाइनर आप बहुत अच्छे बन सकते हो एरलाइंस का बिजनेस कर सकते हो फोटोग्राफिक का बिजनेस कर सकते हो वीडियो इडिटिंग का यदि आप काम करते हो तो बहुत अच्छा सफल हो जाओगे इसके साथ ही साथ बुटिक का काम चांदी का काम और साथ ही साथ उसके मंत्रों का लगातार आप जब करें, ताकि दिन दूने रात चोगने आपके विजनस में तरक्की होने लगे, बैक फुट पे आपको लाइट में ना आना पढ़े, उम्मीद है वीडियो आपके लिए helpful साबित होगी, मैं कत्रिपाठी को नमत दीजिए, नमस्कार